तो गाइस लास्ट वीडियो के बाद आप लोगों ने मुझे काफ़ी इमेजेस सेंड की स्केचेस की तो मैंने कुछ ली उनमें से। तो मुझे एक कॉमन चीज़ नज़र आई सब में, आप देख सकते हो जैसे कि इनका फेस स्ट्रक्चर मतलब बेसिक फेस स्ट्रक्चर कहीं से भी मैच नहीं कर रहा है। तो सबसे पहली बात तो यही होती है। तो उसके लिए अगर आपको ऐसा कुछ ड्रॉ करना है कि आपका बिल्कुल फेस स्ट्रक्चर मैच करे बैकग्राउंड के साथ, जैसा कि रेफरेंस फ़ोटो से स्केच में बिल्कुल मैच कर रहा है तो आपको पहले एक ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा जो आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, जिसका नाम है ग्रिड मेकर। तो उस ऐप में आपको इमेज इंपोर्ट करनी है और उसमें क्यूब टाइप लगाने हैं, जैसे कि इस इमेज में लगे हुए हैं, और वही क्यूब आपको आपके नॉर्मली रफ शीट पे बनाने हैं, ड्रॉ करने हैं, ताकि आपको एक अंदाज़ा मिल जाए कि हाँ मुझको कितना कहाँ से ड्रॉ करना है, ठीक है। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली दोनों तरह से लाइंस क्लिक कर चुका हूँ और जिससे क्यूब टाइप बन चुका है, जो कि दोनों साइड से बिल्कुल इक्वल है, जिससे मेरा sketch बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो ऐसा ही आप कर सकते हैं और इससे होगा क्या कि आपको एक अंदाज़ा मिल जाएगा कि मेरे को कहाँ से कौन सी लाइन क्लिक करनी है और हेयर्स किस डायरेक्शन में जाएंगे, ठीक है। जैसा कि मैं कर रहा हूँ, देखो ईयर्स ईयर बना रहा हूँ अभी मैं, तो उसमें मेरे को पता है कि किस लाइन से मेरे को ड्रॉ करना है ईयर और कितना बड़ा बनेगा, तो उससे बिल्कुल साइज़ का भी पता चल जाता है और इक्वलिटी भी आ जाती है। अगर आप ऐसे ड्रॉ करोगे तो आपका मैक्सिमम जो sketch होगा वो रेफरेंस फ़ोटो से मैच करेगा। तो देखो नॉर्मली अभी मैं हेयर्स ड्रॉ करते जा रहा हूँ, ठीक है। तो आप भी ऐसे कर सकते हो, या तो अपने फ़ोन में मेरी तरह ग्रिड ऐप डाउनलोड करके इमेज को ऐसे कर सकते हो, या फिर एक और तरीका कर सकते हो आप कि नॉर्मली एक ए फोर साइज़ की जो फ़ोटोकॉपी होती है, आप फ़ोटोकॉपी निकलवा लो, ठीक है। फिर उस पर जितनी लाइन क्लिक करोगे बिल्कुल नाप के करना एकदम सटीक से, ठीक है। और उतनी लाइन उतना ही स्पेस देकर आपको रफ शीट पे भी ड्रॉ करना है, ताकि आपको बिल्कुल इक्वल अंदाज़ा मिल जाए और जिससे आप आराम से फेस का बेसिक स्ट्रक्चर ड्रॉ कर सको, ठीक है। देखो अभी मैं बेसिक स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहा हूँ, जस्ट इस वीडियो में यही बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। जैसे कि अभी मैं कर रहा हूँ, मेरे को पूरा पता है कि किस क्यूब पर नाक बनेगी, किस क्यूब पे आइज़ बनेगी, ठीक है, और किस से किस क्यूब तक लिप्स ड्रॉ होंगे, ठीक है। तो इससे काफ़ी कुछ पता चल जाता है। इसी टेक्निक को ग्रिड टेक्निक कहते हैं और क्यूब टेक्निक भी आप बोल सकते हैं इसको। तो ये काफ़ी हेल्पफुल होती है।
एक रियलिस्टिक फेस स्ट्रक्चर ड्रॉ करने के लिए। तो अभी जस्ट ये फेस स्ट्रक्चर है तो ये अभी इतना मैच नहीं करेगा जितना ये बनने के बाद करेगा, क्योंकि अब इसमें शेडिंग भी होना बाकी है, जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो अभी आपका आ, काम यही है कि आप मुझे नेक्स्ट वीडियो से पहले <laughs> मतलब इस वीडियो को देखने के बाद आ, मैं आपको एक रेफरेंस फ़ोटो प्रोवाइड करूँगा, उसका आपको मेरे को ऐसे ही बिल्कुल ठीक है बेसिक स्ट्रक्चर बना के सेंड करना है। और मैं किसी किन्हीं दो से तीन बंदों की आ, उन स्केचेस को उठाऊंगा और उनके बारे में बताऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में शेडिंग के बारे में बात करेंगे कि how to shade, ठीक है, अपने एक रियलिस्टिक स्केच बनाने के लिए शेड का क्या इंपॉर्टेंस है और हम उसको कैसे कर सकते हैं। तो गाइस देखो ये हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है, बेसिक स्ट्रक्चर है जस्ट ये।
तो गाइस नेक्स्ट video शेडिंग के ऊपर होगी, तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कैसी लगी।